क्या आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं? क्या आप किसी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें जीके आती है और जीके में history पूछा जाता है? अगर हाँ तो आप बिल्कुल सही जगह आए हैं। हम आपके लिए लेकर आए हैं history का एक कंप्लीट कोर्स। इसके अंदर आप देखेंगे सारे प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, उसी तरह से इन क्वेश्चंस को समझ रहे होंगे, उसी तरह से हम थ्योरी समझ रहे होंगे कि कैसे ये चीजें बनती हैं। मैं आपको इतिहास दिखाऊंगा एक बहुत ही नए अंदाज में, आप देखेंगे आपको बहुत पसंद आएगा। फॉर एग्जाम्पल, हमने मूवीज देखी हैं, आपने पद्मावत मूवी देखी, आपने रणवीर सिंह का कैरेक्टर देखा, ठीक है, आपने खिलजी मूवी, उसमें खिलजी का रोल देखा, ठीक है, आपने इस तरह से बहुत सारी फिल्में देखी, तो क्यों ना उनको एक स्टोरी बना दिया जाए, उनको एक कॉन्सेप्ट बना दिया जाए। मैं उसी तरीके से आपको देखने का नजरिया बदल दूंगा इतिहास का, और मैं इस बात का दावा लेता हूं कि आपके एग्जाम में जो history के क्वेश्चंस आएंगे वो कहीं ना कहीं इन्हीं कहानियों पर घूम रहे होंगे। क्लियर है? तो बने रहिए मेरे साथ। आज का लेक्चर वन होने वाला है। आज हम कंप्लीट जानेंगे कि हम अपना history का कोर्स किस तरह से डिजाइन करेंगे, कैसे हम चीजों को पढ़ रहे होंगे। कंप्लीट ओवरव्यू है, नोट्स जरूर बनाना, इसके कंप्लीट नोट्स बनाना। तो स्टार्ट करते हैं आज का history का लेक्चर। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। नीचे TELEGRAM CHANNEL का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाइए उसको ज्वाइन करिए। कंप्लीट जो आपका क्लास का जो भी नोट्स होगा वो सारा आपको वहां मिल जाता है। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं history. History में हम पढ़ेंगे क्या? बेसिकली मैंने history को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। पहला प्राचीन इतिहास, दूसरा मध्यकालीन इतिहास, तीसरा आधुनिक इतिहास। लेकिन देखने का हमारा नजरिया बदल जाएगा, कैसे वो मैं अभी आपको बताता हूं। स्टार्ट करते हैं history को। मैंने अभी आपसे कहा कि इतिहास को देखने का नजरिया बदल देंगे हम। सर हम ऐसा क्या पढ़ने वाले हैं कि इतिहास देखने का नजरिया बदल जाएगा? बड़े ध्यान से समझना, मैं आपको इतिहास पढ़ाऊंगा तो आपको केवल दो बातों का ध्यान रखना है। क्या दो बातें हैं? वो दो बातें ये हैं कि वो डेली लाइफ पर ही बेस्ड होती हैं। कैसे? आपको हमेशा ध्यान रखना है कि सर जो बुरा समय होता है ना, आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं बुरा समय जरूर आता है, तो बुरे समय के बाद अच्छा समय जरूर आता है। मानते हो मेरी बात को? दिन के बाद रात होती है और रात के बाद दोबारा दिन होगा ही होगा। इस बात को मानते हो? यही इतिहास है। इतिहास ही हमें सिखाता आ रहा है और हम सीख ही नहीं पाते। क्लियर है? तो आज आपका इतिहास देखने का नजरिया मैं पूरी तरह से बदल दूंगा। बस मेरे इन दो कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना और मैं आपको दिखाऊंगा कैसे इतिहास ने हमें सिखाया था और हम नहीं सीख पाए। क्लियर है? और कैसे हम वही गलतियां दोबारा कर रहे हैं और फिर आगे आने वाली चीज आज इतिहास बन जाएगा, कल के लोग फिर हमें इसी इन्हीं गलतियों को दोहरा रहे होंगे। बड़े ध्यान से समझना, हर एक क्वेश्चन आपका एग्जाम में होगा, एक ऐसी कहानी, एक ऐसी थिंकिंग मैं आपके दिमाग में डाल दूंगा। अगर लेक्चर पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करना और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दो। मैंने आपसे क्या कहा कि कभी भी अगर आपकी लाइफ में बुरा समय आ रहा है तो बुरे समय के बाद एक अच्छा समय जरूर आएगा।
दूसरे शब्दों में बोलूं, अगर आपका अभी अच्छा समय चल रहा है तो आने वाले टाइम पर एक समय ऐसा आएगा जब बुरा समय आएगा। बिल्कुल, ये एक यूनिवर्सल फैक्ट है, हर एक के जीवन में ऐसा होता है, हमारा इतिहास ही ऐसे चलकर आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं एंशिएंट काल की बात करूं, हड़प्पा सिविलाइजेशन, हड़प्पा सभ्यता की बात करूं, उस समय जीवन कैसा था, उस समय जो हमारी सोसाइटी है, समाज है, वो कैसा था। उस समय सर सारे खुशहाल जीवन जीते थे, बड़े बड़े अन्नागार थे, बड़े बड़े मतलब लोग बड़े आराम से रहते थे, कहने का मतलब एक खुशहाल जीवन जीते थे। फिर एक समय ऐसा आया जब हमने उस शहरी जीवन को छोड़कर ग्रामीण जीवन पर आ गए। फिर धीरे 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 वो बुरे दिन खत्म हुए, फिर हम एक ऐसे टाइम पर आ गए, फिर अच्छा जीवन शुरू होने लग गया, फिर वहां से चीजें हटने लग गई, फिर हम आ गए क्या, फिर ये अटैक होने लग गए, फिर हम वहां पर आकर फंसने लग गए। कहने का मतलब ये, अच्छा दिन आया फिर बुरे दिन आ गए, फिर अच्छा दिन आया फिर बुरे दिन आ गए। इस कॉन्सेप्ट को बड़े ध्यान से समझना है। क्या कहना चाहा मैंने, मैंने बताया कि बुरे दिन के बाद अच्छा समय जरूर आता है, पहली बात। दूसरी बात सर, इस लॉजिक से एक चीज और निकलती है, अगर आप अभी अपने लाइफ में स्ट्रगल का टाइम देख रहे हो, अगर आप अपने लाइफ में अभी देख रहे हैं कि बुरा समय चल रहा है, तो हमेशा ध्यान रखना बुरे समय में ही टैलेंटेड टाइप पर्सन निकलते हैं। क्या निकलते हैं भाई? बुरे समय का मतलब है कि अगर आपके जीवन में कठिनाइयां चल रही हैं, अगर आपका जीवन बहुत ही कष्ट में चल रहा है, तो जाहिर सी बात है कि आप टैलेंटेड बंदे ही बनेंगे। क्लियर है? हम दो तरह के पर्सन्स की बात करेंगे इतिहास में। एक होगा टैलेंटेड बंदा जो कैसे निकला होगा, वो निकला होगा सर बुरे समय से। क्या मेरी बात क्लियर हो रही है? मैं आपको पूरा इतिहास केवल इन दो कॉन्सेप्ट पर ही बताऊंगा, केवल ये दो कॉन्सेप्ट। सर अच्छे दिन के बाद बुरे दिन आते हैं, देखा था ना 2014 में मोदी जी, अच्छे दिन आने वाले हैं, समझ रहे हो? तो वही अच्छे दिन का वो लालच देकर, अच्छे दिन का वो चीज देकर तो अच्छे दिन आ गए। लेकिन आज की डेट में क्या है, स्टूडेंट रोजगार के लिए परेशान है, हमारे फार्मर वो अलग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अच्छा दिन था, फिर धीरे धीरे करते करते आप क्या गए, बुरे दिन। आने वाले टाइम पे फिर क्या होगा, दोबारा अच्छे दिन आएंगे। क्या मेरी बात समझ रहे हो? अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि ये इतिहास से कैसे रिलेट करता है, बड़े ध्यान से समझना। अभी केवल इतना समझो कि सर बुरा समय जब चलता है, बुरे समय में जो भी व्यक्ति होगा, कैसा भी बंदा होगा, वो कैसा निकलेगा सर, बड़ा ही टैलेंटेड बंदा होगा, पहली बात। दूसरी बात, अगर आपका अच्छा समय चल रहा है तो अच्छे समय में, अच्छी परिस्थितियों में आप कैसे निकलोगे, अच्छी परिस्थितियों में आप कैसे निकलोगे, पप्पू टाइप बंदे निकलोगे। पप्पू टाइप मतलब बिल्कुल भी आप में टैलेंट नहीं होगा। क्लियर है? इसके जीते जाते एग्जाम्पल मैं आपको दिखाऊंगा आज के टाइम पर भी और इतिहास में भी। क्लियर है? फॉर एग्जाम्पल अगर हम मुगल काल की बात करें, अभी ये आज के एग्जाम्पल तो आप देखोगे ही, अगर मुगल टाइम की बात करें, आप मुगल को देखेंगे तो आप देखेंगे बाबर, बाबर ने इतनी लड़ाइयां लड़ी, मतलब उसका जो जीवन था कैसा था, आप मुझे बताइए कि आपने पढ़ा होगा, जाहिर सी बात है थोड़ा बहुत तो पढ़ा होगा। आप मुझे ये बताइए बाबर का जो जीवन था वो कैसा था? आप बोलोगे सर बुरा समय था उसके जीवन में।
उसने बहुत ज्यादा स्ट्रगल किया था, किया था, बहुत बढ़िया। तो बाबर ने जब स्ट्रगल किया था तो उसका जीवन कैसा था? बुरा समय था। तो वो कैसा बंदा निकला? टैलेंटेड। सर बाबर ने यहाँ अटैक करा और जीता, काफी सारी जगह जीती, समझ रहे हो? तो कहने का मतलब क्या है, बुरे समय में बाबर कैसा बंदा निकला सर? Talented type. बाबर का बेटा कौन कौन हुआ? हुमायूं। हुमायूं कैसा बंदा था? एक बात बताइए, बाबर जो पिता जो कि अब शासन कर रहा है, उसका जो बेटा होगा उसको सारे ऐशो आराम मिल रहे होंगे, उस बंदे को सारे ऐशो आराम मिल रहे होंगे, समझ पा रहे हो? बस इशारों में आप समझ जाना चीजों को, मैं मान जाऊं कि मेरा पढ़ाया हुआ आपको आ गया, ठीक है। बाबर को सारे ऐशो आराम मिल रहे हैं, उसके लाइफ में स्ट्रगल आया नहीं? बाबर को तो ऐशो आराम नहीं मिले, उसके बेटे को सारे ऐशो आराम मिल रहे हैं, हुमायूं को, हुमायूं को सारे ऐशो आराम मिल रहे हैं, तो उसका टाइम कैसा था? अच्छा समय था, बहुत बढ़िया। हुमायूं का टाइम कैसा था? आप बोलोगे सर अच्छा समय था। तो अच्छे समय में हुमायूं कैसा निकलेगा? सर पप्पू टाइप बंदा निकलेगा। तभी तो हुमायूं किससे हारा, फिर से हार के कहां भागा? वापस जहां से वो लोग आए थे। क्लियर है? और उन परिस्थितियों में हुमायूं जिस समय भाग रहा था, दर दर की ठोकरें खा रहा था, उस परिस्थितियों में एक और नायक का जन्म होता है जिसका नाम था अकबर। क्या नाम था भाई? अकबर। अकबर का जन्म किन परिस्थितियों में हुआ? जब उसके पिता भाग रहे थे, दर दर की ठोकरें खा रहे थे। क्या अकबर को वो सारे वो ऐशो आराम मिले? आप बोलोगे नहीं सर। कहने का मतलब क्या है, अकबर का जो जन्म हुआ वो अच्छे समय में हुआ था, बुरे समय में? आप बोलोगे सर बुरे समय में हुआ था अकबर का जन्म। जन्म क्या बात समझ में आ रहा है? अकबर का जन्म कैसे समय में हुआ था? आप बोलोगे सर बुरे समय में हुआ था। तो अकबर कैसा बंदा निकलेगा? अकबर टैलेंटेड टाइप होगा या पप्पू टाइप होगा? बिल्कुल ईमानदारी से आप मुझे कमेंट करो, अकबर कैसा बंदा होगा? आप बोलोगे सर अकबर टैलेंटेड होगा। होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा। कहने का मतलब क्या है, अगर परिस्थितियां अच्छी चल रही हैं, आप खुद पर भी लगाकर देखिए, और इतिहास में दिखाऊंगा आपको, प्राचीन इतिहास में भी दिखाऊंगा, यही चलता है। अगर आपकी लाइफ बहुत मजे में चल रही है, आपको हर चीज मिल जा रही है, सारी सुविधाएं हैं, तो आप कभी भी एक सक्सेसफुल चीज नहीं कर सकते। आप बिल्कुल नहीं, आप एग्जाम्पल लीजिए अभिषेक बच्चन, अमिताभ बच्चन, ठीक है। आप हमारे ये एग्जाम्पल ले लीजिए मोदी जी, राहुल गांधी जी, समझ पा रहे हैं? आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल यही चीज है, इतिहास ही खुद को दोहराता है। और आप इतिहास से ना केवल अपने पेपर के क्वेश्चन सॉल्व करना सीखोगे, बल्कि आप डेली लाइफ की चीजें भी सीख रहे होगे मुझसे। बहुत ही समझदारी आ रही होगी, बड़े इंटरेस्ट के साथ हम चीजों को समझेंगे। अकबर कैसा बंदा निकला? सर बोलोगे उसके ऊपर बुरा समय चल रहा था, बारह तेरह साल की उम्र में उसने शासन संभाल लिया था, ठीक है। बारह तेरह साल की उम्र में ही उसने शासन संभाल लिया था। वो बहुत ही बुरे समय से निकल कर आया था, बड़ी दर दर की ठोकरें खा रहे थे उसके पिता, जहां से वो बच्चा बना था। तो अकबर क्या बना? बहुत बड़ा सम्राट बना। अब एक बात बताइए, अकबर ने राजपाट फैला दिया, उसका जो बेटा होगा, अकबर का बेटा कौन था?
मुझे कमेंट करो, अकबर का बेटा कौन था? सलीम। सुना होगा आपने, अनारकली डिस्को चली, सुना होगा। तो मैं वही कहना चाह रहा हूं, मैं आपको बताना क्या चाह रहा हूं, अकबर का बेटा कौन था? सलीम। आप बोलोगे सर सलीम का समय अच्छा था या बुरा था? आप बोलोगे सर बहुत अच्छा समय रहा होगा, भाई पिता जो है वो राजा है तो उसका बेटा तो बहुत अच्छे ऐशो आराम में रहा होगा। तो सलीम जब अच्छे समय में रहा तो वो कैसा बंदा निकलेगा, मुझे फटाफट से बता दो। मैं अभी आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, पूरा इतिहास इसी पर ही है, एक एक चीज आपको समझ में आएगी। जो सलीम था वो अच्छे समय में, एक गुड टाइम में निकला, तो वो कैसा बंदा बनेगा, टैलेंटेड या पप्पू टाइप? आप बोलोगे सर बिल्कुल पप्पू टाइप बंदा रहेगा, ठीक है, वो उन्हीं चीजों में पड़ गया। क्लियर है? तो कहीं ना कहीं मैं आपको वही चीजें दिखाना चाह रहा हूँ, पूरा इतिहास आपको दिखाऊंगा इसी तरीके से। केवल आपको दो बातें ध्यान रखनी है। क्या सर, अच्छा समय जब आता है, कहते हैं ना पाप का घड़ा कितने टाइम तक रहेगा, पाप का घड़ा एक ना एक दिन भर जाता है। किसी भी चीज के अंग्रेज आकर हम पर शासन करेंगे, करते रहेंगे करते रहेंगे, बुरा समय जो है बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा। एक समय ऐसा आएगा कि हमारे द ग्रेट सलमान खान की एंट्री होगी भारत में, और धीरे धीरे करते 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 हमें आजादी मिल जाएगी। कौन सलमान खान? गांधी जी। क्लियर है? बड़े ही मजे से चीजों को समझेंगे और आपको मजा आ जाएगा आज के इतिहास के लेक्चर में। धीरे धीरे हम पूरी सीरीज को कवर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बने रहो, एक बहुत नए तरीके से हम इतिहास को देख रहे होंगे। क्या ये दो बातें समझ में आई? बुरे समय में हमेशा टैलेंटेड बंदा निकलेगा, आप मोदी जी को एग्जाम्पल मान सकते हो। बचपन कैसा था और आज प्रधानमंत्री है, वो स्ट्रगल का टाइम था, इन्होंने देखा है, ठीक है, और आज टैलेंटेड बंदे। राहुल गांधी जी, इनका क्या था भाई, इनका आप लाइफ देख सकते हो और आज को देखकर इसको रिलेट कर सकते हो और आप खुद ही समझदार हो। आगे चलते हैं। इतिहास को समझने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है समय। क्लियर है? आपको समय समझना बहुत जरूरी है कि सर समय क्या कहता है। अगर आप समय को समझ गए तो आप इतिहास को बड़े ही प्यार से समझेंगे। क्या कहना चाह रहा हूं, अगर मैं आपसे बोलूं अभी कितना समय चल रहा है, अभी कौन सा सदी है, तो आप बोलोगे सर 2021 चल रहा है। क्या चल रहा है? 2021। अगर मैं इसी 2021 से बैक जाऊं तो एक समय ऐसा आएगा जब सन जीरो चल रहा होगा। क्लियर है? क्या सन जीरो से पहले भी कोई था? आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल था। तो अगर उससे पहले भी कुछ था तो इस समय को हम क्या बोलेंगे? समझना, मैं आपको ये टाइमलाइन बता रहा हूँ, पूरा आपको चीजें पता चल जाएंगी, बड़े ध्यान से समझना। क्या था? तो आप बोलोगे सर मान लो हम यहां से एक रख देते, सन एक, सन जीरो, सन एक, सन दो। मैंने बोला ठीक है आप यहां से मान लो, यहां से मान लिया। फिर मैं बोलूं यहां पर भी तो कुछ रहा होगा, तब आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे सर फिर यहां से एक दो तीन चार सन मान लो। अच्छा इस तरह से आप कुछ भी बता दो, मैं तो उसके पीछे का ही समय बोल दूंगा, इस समय भी तो कुछ रहा होगा। तो हमने क्या करा, जो ईसा मसीह थे, ईसाइयों के जो वो जो गॉड हैं, जो उनको भगवान मानते हैं, उनका जब जन्म हुआ था, उस जन्म को इन्होंने क्या बना दिया, उनके जन्म को ही, जब ईसा मसीह का जन्म हुआ था, बर्थ ऑफ क्राइस्ट, उस समय को इन्होंने सन जीरो बना दिया।
ठीक है, जो हमारा ईसाई कैलेंडर है उसके हिसाब से ही हम जो है इन चीजों को देख रहे हैं। उसी तरीके से जैसे आज 2021 चल रहा है, ये उसी समय से चल रहा है। मतलब आज जितनी भी तारीख है, जो सा भी महीना है, जो सा भी साल है, ठीक इतने साल, इतने महीने, इतने दिन पहले ईसा मसीह जी का जन्म हुआ था। क्या बात क्लियर हुई? बहुत बढ़िया। आप समझेंगे इन बातों को बड़े ध्यान से, ये टाइम समझना बहुत जरूरी है, इतिहास में बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी क्या चल रहा है, अभी आप बोलोगे सर एडी लगाओगे, जैसे मैंने आपसे बोला कि अभी चल रहा है 2021, तो आप बोलोगे सर ये बीसी है या एडी है। बीसी एडी क्या होता है अभी बताऊंगा, ईसा पूर्व है या ईसवी है आप बताओगे। क्या है ये 2021? सर आप बोलोगे 2021 एडी चल रहा है। क्या चल रहा है? 2021 ईसवी चल रहा है। क्लियर हुआ? अगर मैं आपसे बोलूं कि 500 बीसी, 500 बीसी का मतलब क्या हुआ? ईसा मसीह के जन्म से 500 साल पहले की बात है। कहने का मतलब आप क्या करोगे सर 2021 तो अभी चल रहा है और 500 साल इसमें और ऐड कर दो। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब है 2521 साल। समझ में आ रही है बातें? इतने साल पहले की बात हो रही है। तो हमें एक बात समझ में आई कि जो हमारा टाइम है, जो हमारा समय है, वो एक ही रेखा पर चलता है और ये चलता ही आ रहा है। क्लियर है? और जब ईसा मसीह का जन्म हुआ था उस समय को हमने मान लिया क्या? जीरो। ठीक है, और उससे ठीक पहले का जो भी समय था वो सारा समय क्या बना? बीसी, बिफोर क्राइस्ट, जीसस के जन्म से पहले का समय। और एडी क्या हो गया? बहुत से लोग इसे बोलते हैं आफ्टर डेथ, लेकिन ये गलत है। एडी की फुल फॉर्म होती है एनो डोमिनी। क्लियर है? हमें कॉन्सेप्ट पे बने रहना, चीजें समझनी है। अभी भी आपको अगर समझ में नहीं आया बीसी और एडी, तो मैंने एक एग्जांपल दिया आपके लिए, उस एग्जांपल को देखिए और कमेंट आपको करना है। क्या कहना चाह रहा हूं बड़े ध्यान से देखना। यह है गौतम बुद्ध, जो बुद्ध बौद्ध धर्म है, बौद्ध धर्म के जो संस्थापक थे गौतम बुद्ध। ठीक है, मैंने एक इनको लिया है और एक लिया हमारे the great Salman Khan Mahatma Gandhi ji को। ठीक है, अब बड़े ध्यान से समझना, गौतम बुद्ध का जो जन्म है वो ईसा मसीह से बहुत पहले हुआ था। सही है, तो मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, ये हमारी समय लाइन है, ये है सन जीरो, और चलते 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 आज हमें सन 2021 में, क्या ये 2021 आपको दिख रहे हैं? बिल्कुल दिख रहा है। क्या मेरी बात आ रही है समझ में? अभी हमें 2021 में, तो मैं आपसे एक बात पूछूं कि गौतम बुद्ध का जो जन्म है वो कब हुआ था? आप बोलोगे सर यहां हुआ था, और ये सन था 563। ठीक है, क्या एडी या बीसी? अब बहुत बढ़िया, आप क्या बोलोगे सर? बीसी, बिफोर क्राइस्ट। ठीक है, या ईसा पूर्व, हिंदी में बोलेंगे तो क्या ईसा पूर्व। क्लियर है? तो जो गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था वो 563 में हुआ था। उनकी मृत्यु कब हुई? आप बोलोगे सर उनकी मृत्यु हुई कब? 483 बीसी, बिफोर क्राइस्ट। क्या एक बात समझ में आई? एक बात समझ में आई सर, जो बीसी से पहले का जो समय है, मतलब जो बीसी वाला समय है, उस समय में जन्म जो है वो ज्यादा ईयर पे होता है, मृत्यु कम पे होती है। ऐसा क्यों होता है? तो टाइमलाइन ऐसी तो चलेगी आपकी, ये सन जीरो था, इसके बाद वाला एक, दो, तीन, चार, ऐसे चलते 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 ये कितना आ गया 5 6 3।
ठीक है, और ये कितना था? 483। तो जो गौतम बुद्ध थे उनका जन्म यहाँ पर हुआ, ठीक है, उनकी मृत्यु यहाँ हुई। ठीक ऐसे चलते चलते चलता आ गया तो यहाँ सन जीरो आया, यहाँ पर ईसा मसीह का जन्म हुआ। ठीक, एक समय ऐसा आया होगा जब उनकी डेथ हो गई। करते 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 एक समय ऐसा आया होगा 2014, जहां आपके मोदी जी ने बहनों और भाइयों करते करते एक चुनाव जीता और देश में शासन किया। ठीक करते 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 आज 2021 आ गया, जहां पर आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, हम आपको पढ़ा रहे हैं। क्लियर हो गया? क्या ये टाइमलाइन आपको समझ में आई? बिल्कुल, बस ये दो तीन बातें आप समझ जाओ, इतिहास तो खेल बना के रख दूंगा आपके लिए, बस समझ जाइए। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कंप्लीट इतिहास चलेगा, पूरा इतिहास समझेंगे बहुत ही मजेदार तरीके से। क्लियर है? क्या ये बात आई समझ में? अब चीजों को स्टार्ट करते हैं। इतिहास पढ़ेंगे, मैंने बताया तीन हिस्सों में बांटा हुआ। सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे? प्राचीन इतिहास। सर प्राचीन इतिहास की शुरुआत कहां से है? मैं आपसे एक बात पूछना चाहूं, ये हमारी टाइमलाइन है, फटाक से टाइमलाइन उठा लो। ये सन जीरो, इससे पीछे का मैं कितना समय लूं? आपने बोला सर यहां से इतिहास शुरू कर दो, ये सन कितना था? आपने बोला सर 2000 बीसी। ठीक है, तो एक बच्चा बोला सर 2000 बीसी से नहीं, एक बच्चा बोला सर 2500 बीसी से कर दो स्टार्ट। एक बच्चा बोला नहीं सर 2500 बीसी से नहीं, 3000 बीसी से कर दो स्टार्ट। तो कहां से इतिहास को पढ़ना शुरू करें? तो एंशिएंट में जो मैंने इतिहास को बांटा है, एंशिएंट हिस्ट्री में बांटा है, हमने बांटा है कहां से? हड़प्पा सभ्यता से। क्लियर है? हम कहां से इतिहास को पढ़ रहे होंगे? हड़प्पा सभ्यता से। ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन से हम इतिहास को देख रहे होंगे। और ये कहां का समय था? लगभग 2500 ईसा पूर्व का समय था। कहां का था? 2500 ईसा पूर्व। कहने का मतलब 2021 ये जोड़ दो और 2500 साल ये जोड़ दो, इतने पीछे से हम इतिहास को देख रहे होंगे। क्लियर है? सारा कवर होगा। आज मैं आपको ओवरव्यू दूंगा इतिहास का। इतिहास 2500 ईसा पूर्व से लेके 2014 तक मोदी जी का इलेक्शन, मोदी जी को जिता भी देंगे। आज 2021 में आप सरकारी नौकरी की तैयारी भी कर रहे होगे। यहां तक लेकर आऊंगा, पूरा इतिहास आपको दिखा रहा हूं एक नजर में। क्लियर है? बस ये बेसिक बातें आप समझ जाओ, फिर मैं इतिहास आपको जैसे दिखाऊं आपको वैसे ही देखना है। पेपर में आपको वही दिख रहा होगा, क्वेश्चन पे आंसर लग रहे होंगे बस। क्लियर है? प्राचीन इतिहास हम कहां से शुरू करेंगे? 2500 ईसा पूर्व। क्या था सर 2500 ईसा पूर्व? हड़प्पा सभ्यता से हम शुरुआत कर रहे होंगे। क्लियर है? सेकंड आ जाता है हमारा मध्यकालीन इतिहास। तीन हिस्सों में बांटा, आप नोट्स भी चाहे तो बनाते रहना। मेडाइवल हिस्ट्री, मध्यकालीन इतिहास को हमने कहां से बांटा है? 712। ये चीजें मैंने खुद डिजाइन करी है। आपको पर्पस होना चाहिए कि आपको चीजें समझ में आए। मैटर नहीं पड़ता कि सर यहां से शुरू नहीं होता यहां से होता है, वो मैटर नहीं पड़ता। आपको चीजें समझ में आनी चाहिए। वजह है मैंने यहां से क्यों करा। सर 712 में ऐसा क्या हुआ था? 712 में पहला इस्लामिक आक्रमण हुआ था भारत पर। क्लियर है? क्या हुआ था 712 में? पहला इस्लामिक आक्रमण हुआ था। किसने किया था? मोहम्मद बिन कासिम। ठीक है, 712 में। तो जब इन्होंने भारत पर अटैक करा, वहां से हमने मान लिया कि चलो भाई एक नए युग की शुरुआत हो गई, जिसे हमने नाम दिया मध्यकालीन इतिहास। क्या इतनी सी बात आई समझ में? यहां से हम क्या समझेंगे? 712 से मध्यकालीन इतिहास। क्लियर है? यहां से कंप्लीट पढ़ेंगे मध्यकालीन इतिहास।
और अच्छा, अब आपसे एक इंटरेस्टिंग बात पूछता हूँ, अगर मैं मानकर चलूं कि चलो भारत ये है हमारा प्यारा भारत, कुछ इस तरह, ये मैंने प्लस का साइन बना दिया, ये हमारा भारत है। समझ में आ रहा है? भारत का नक्शा दिख गया सभी को? क्या कहना चाहा, ये नीचे का पूरा साउथ एरिया, ठीक है, ये पूरा कश्मीर वगैरह वाला एरिया, ये पूरा पाकिस्तान वाला, ये आपका नॉर्थ ईस्ट। समझ में आ रहा है? आइडिया ले पा रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? मध्यकालीन इतिहास में जितनी भी लड़ाइयां हुई वो सारी कहाँ से हुई होंगी, आप मुझे एक बात बताइए। आप बोलोगे सर लड़ाइयां यहाँ से हुई, ये पाकिस्तान वाले एरिया से, ये ईरान इराक, यहाँ से ये लोग आए मुस्लिम मुगल्स, और ये मुगल मुस्लिम ये जितने भी थे ये सारे जो भी अटैक हुए सारे कहाँ से हुए, इधर से हुए थे। क्लियर है? इस बात को बड़े ध्यान से समझना, यहाँ से अटैक हुए थे। अब मुझे एक बात बताओ कि सर यहाँ से अटैक क्यों नहीं हुआ दक्षिण में? उसके पीछे का रीजन है। क्या रीजन है दक्षिण में अटैक नहीं हुआ? यहाँ समुंदर था, नाव का आविष्कार हुआ नहीं अभी तक। तो जब नाव का आविष्कार नहीं हुआ तो और आएगा कौन? वास्को डिगामा आएगा सबसे पहले चौदह सौ अट्ठानवे। क्लियर है? तब तक दक्षिण में कोई भी ऐसा अटैक वगैरह नहीं होगा क्योंकि नाव का आविष्कार नहीं हुआ। तो जब वास्को डिगामा जी आएंगे तब हम एक आधुनिक भारत, आधुनिक इतिहास समझने लग जाएंगे। क्लियर है ना? इस तरह से हमने इतिहास को बांटा है। तो ये आपकी यूरोपियन देश है, यहां से वास्को डिगामा आएंगे कब? चौदह सौ अट्ठानवे में। तब हम शुरुआत कर देंगे किसकी? आधुनिक इतिहास की। क्लियर होगी बात? अभी हम समझ रहे हैं कि जो मुस्लिम अटैक हुआ था वो यहां से हुआ था, इस्लामिक अटैक कहां से हुआ था? यहां से। एक बात बताओ सर, यहां पर भी तो पूरा वो है मैदान है, तो यहां से क्यों नहीं हुआ? यहां हमारा हिमालय आ जाता है, चाइना वगैरह से अटैक क्यों नहीं हो पाया? हिमालय की बड़ी बड़ी रेंज है, ठीक है, यहीं पर से ही जो रास्ता बन रहा था वो था, और सारे अटैक हमारे ऊपर यहीं से हुए थे। क्लियर पहली बात। और अब आगे चलते हैं आधुनिक इतिहास। आधुनिक इतिहास को हम कहां से शुरू करेंगे सर? चौदह सौ अट्ठानवे। कहां से करेंगे? कुछ बोलते हैं सत्रह सौ समथिंग से होता है, लेकिन मैं आपकी बात समझ रहा हूं, आपको वहां से समझना है जहां से मैंने चीजों को बनाया है। अगर नहीं आपके पेपर में क्वेश्चन सॉल्व हो तब आप मुझे कहना। क्लियर है? चौदह सौ अट्ठानवे क्या हुआ था? चौदह सौ अट्ठानवे वास्को डिगामा भारत आया था। कैसे आया सर? ये बना दिया मैंने इंडिया का मैप, और मैंने देखा क्या ये नीचे का दक्षिण का एरिया, यहाँ पर केरल नाम की ओ केरल नाम की जगह पर कालीकट जो बंदरगाह था वहां पर कौन आए थे? वास्को डिगामा आया था। क्लियर हो रही है बातें? तो वास्को डिगामा कब आया? चौदह सौ अट्ठानवे में। यहां से हम पढ़ेंगे आधुनिक भारत को। क्या मेरी बात आ रही है? History है, आपको बस समझते जाना है, सुनते जाना है, चीजें बहुत ही इंटरेस्टिंग हो जाएंगी, मजा आ जाएगा आपको। कोर्स बहुत बढ़िया तरीके से डिजाइन किया गया है। आधुनिक समझ में आया हम कहां से चला रहे होंगे, कहां से? जब चौदह सौ अट्ठानवे में, जब चौदह सौ के सन में जब नाव का आविष्कार हो गया होगा, अट्ठानवे में वास्को डिगामा आएगा, ठीक है, उस समय से हम मानकर चलेंगे क्या आधुनिक भारत की शुरुआत हो गई। अच्छा, आपसे एक इंटरेस्टिंग बात पूछता हूँ।
आप मुझे एक बात बताइए, ये हमारा भारत है, ठीक है, इस भारत में ये जो हिस्सा है ये सारा यहीं से अटैक हुआ है ना सारे। यहाँ कौन सा आ जाता है अगर हम भारत की बात करें, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब। आपने देखा होगा यहाँ के जो लोग हैं उनमें एग्रेशन होता है। एग्रेशन इन द सेंस मतलब कि शारीरिक रूप से बहुत ज्यादा ताकतवर होते हैं। क्यों होते हैं, उसके पीछे का रीजन क्या है सर? उसके पीछे का रीजन हमारा इतिहास है। किससे कंपैरिजन, अगर आप साउथ के लोगों से कंपैरिजन करो तो साउथ के लोगों के मुकाबले जो हमारे नॉर्थ के लोग होते हैं वो ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि नॉर्थ के लोगों ने बहुत ज्यादा बैटल देखे हैं। क्लियर है? देखो 1400 1500 तक में तो कोई नीचे साउथ में अटैक हुए ही नहीं थे, साउथ पूरा सेफ। यहाँ विंध्याचल पर्वतमाला थी, वहां से साउथ पूरा सेफ था और नीचे समुंदर था। समझ पा रहे हो? तो मैं ये चीज आपको बता रहा हूँ, एक समझने वाली बात है, लॉजिकल बात है। क्या जो मैं आपको यहाँ बताना चाह रहा हूँ कि जितना भी हिस्सा है हमारा, हरियाणा हो गया, ठीक है, राजस्थान हो गया, पंजाब हो गया, ये सारे लोग इतने स्ट्रॉन्ग कैसे हैं? क्योंकि इन्होंने वो अटैक देखे हैं। मुगल आए, बाबर आया, ये लोग आए, क्या ये अपने वहां ईरान से आर्मी लेकर आते थे? बिल्कुल लाते थे, लेकिन इतनी थोड़ा ना लेकर आते थे। तो ये क्या करते थे, यहीं से लोगों को हायर करते थे, तो ये लोग ट्रेंड रहते थे। समझ पा रहे हो? और यही रीजन है कि आज के टाइम पर आप देखोगे यहाँ के लोग फिजिकली बहुत ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। दूसरी बात, अब आ जाओ नीचे साउथ पर। सर साउथ पे अगर मैं देखूं तो साउथ के लोग इतने स्ट्रांग नहीं होते, लेकिन माइंड से बहुत ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने इतनी लड़ाइयां नहीं देखी। समझ पा रहे हो? रीजन समझ पा रहे हो? इतिहास में ही आपका जो आंसर है वो छुपा हुआ है। साउथ के लोग हैं, दक्षिण के लोग हैं, उन्होंने इतनी लड़ाइयां नहीं देखी, इसलिए इनका जो दिमागी विकास है वो बहुत ज्यादा हुआ। और देखते हो आप कितनी भी टेक्नोलॉजी हो गई हमारी, नासा, ये जो आपका इसरो वगैरह का जो भी है वो सारा कहाँ है आपका, साउथ में ही है। समझ पा रहे हो? ठीक है, साइंटिफिक वगैरह चीजें ज्यादातर साउथ में ही है। आप देखोगे साउथ के लोग बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट भी होते हैं, केरला के लोग सबसे ज्यादा शिक्षित होते हैं। ये सारी चीजें क्या किस तरफ इशारा करती हैं? अगर हम इतिहास को देखें तो एक बात समझ में आएगी, सर नॉर्थ पे बहुत ज्यादा अटैक हुए थे, क्लियर है, साउथ पे इतने अटैक नहीं हुए, इसलिए इनका दिमाग ऐसा है, वहां का ऐसा है। क्या ये बात आ रही है समझ में? कहीं ना कहीं यहां से चीजें रिलेट हो रही हैं। तो चलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इतिहास को बहुत ही बेहतरीन ढंग से मैं आपके आगे प्रेजेंट करने वाला हूं। सबसे पहले हम जानेंगे प्राचीन इतिहास के बारे में। क्या जानेंगे अभी? प्राचीन इतिहास। इतिहास देखने का नजरिया क्या रहेगा वो मैंने आपको बता दिया है। अगर हम प्राचीन इतिहास की बात करेंगे, अब आपको नोट्स बनाने हैं। मैं ये इंट्रोडक्शन क्लास है, इसमें मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ। ये ये ले लीजिए, ये 30 से 40 मिनट की जो क्लास बन रही है, इस क्लास में आपको ओवरव्यू देना चाह रहा हूँ। और कंप्लीट लेक्चर डेली आपको मिला करेगा। डेली लेक्चर देखिए, नोट्स बनाइए, कोशिश करिए कि 10 बजे आकर लाइव ही देखें। लाइव देखते हैं तो उसका एक अलग ही मजा होता है और क्लास के साथ इंटरेक्शन करते हैं तो चीजें आपको याद होती है। बिल्कुल मानकर चलिए, क्लियर है? जीके है ये, आपको क्लास में होगा ही होगा याद। क्लियर है? 10 बजे आ जाइए लाइव, अपने दोस्तों में शेयर करिए और लोगों को बताइए। जितने ज्यादा लोगों को जोड़ोगे उतना बढ़िया तरीके से हम कंटेंट को लेकर आएंगे। क्या था भाई, हम इतिहास कहां से शुरू करेंगे? प्राचीन इतिहास। प्राचीन इतिहास में सबसे पहले हम पढ़ेंगे हड़प्पा सभ्यता। ठीक है, अच्छा एक बात बताइए, हड़प्पा सभ्यता जो थी वहां पर कैसे दिन थे? आप बोलोगे सर अच्छे दिन थे। क्लियर है, अच्छे दिन थे। फिर धीरे धीरे क्या हो जाएंगे, अच्छे दिन नीचे दबने लगेंगे और बुरे दिन आने शुरू हो जाएंगे। कहने का मतलब दिन था, अगर दिन ढलने लगेगा फिर धीरे धीरे रात शुरू हो जाएगी। क्या आप इस कॉन्सेप्ट को समझ पा रहे हैं? बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से मैंने तैयार करा है, बड़े ध्यान से समझना मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जो हड़प्पा सभ्यता है इस समय क्या थे, बड़े बड़े अन्न के भंडार पाए गए यहाँ पर। कहने का मतलब क्या, आप मुझे एक बात बताइए, अगर आपके घर में खाना है और आपने स्टॉक कर रखा है, इसका मतलब क्या है कि आप सही हो, मतलब आपने अपने खाने की तो पूर्ति कर ली, प्लस जो स्टॉक बनाना था आपने वो भी बनाकर रख लिया। क्या मेरी बात आ रही है समझ में? तो अगर हम हड़प्पा सभ्यता पर नजर डालें तो एक बात देखने को मिलती है, सर इन्होंने बहुत बड़े बड़े अन्नागार बना रखे थे, अन्न के भंडार मिले यहाँ पर। तो इससे एक बात समझ में आती है कि यहाँ की जो सिविलाइजेशन थी, यहाँ की जो सभ्यता थी, वो बहुत ज्यादा मॉडर्न थी। मतलब कि वहां बहुत खुशहाली के दिन थे, तभी तो लोग बड़े बड़े अन्नागार बना के रखते थे। समझ पा रहे हो? तो ये चीज थी कहां पर, हड़प्पा सभ्यता की बात करें। फिर आने वाले समय में क्या हुआ, आने वाले समय में फिर हम पढ़ेंगे ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल, ये दो समय आ गए। इन समय में क्या हुआ, ऋग्वैदिक काल में क्या हुआ, धीरे धीरे जाति वगैरह ये चीजें बढ़ने लग गई। आप देखोगे ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र, ये सारी चीजें कहां से आई? ये जो आज आप कास्ट में डिवाइड हो रखे हो, ये सारी चीजें कहां से आई? ये कहीं ना कहीं हमारे एंशिएंट इतिहास से ही बनी है। क्लियर है? हम इन चीजों को भी समझ रहे होंगे। अगर मैं बात करूं हड़प्पा सिविलाइजेशन के बाद, उसके बाद हम कवर कर रहे होंगे क्या, वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। बड़े ध्यान से समझना, अगर मैं इन दोनों को एक साथ समझाना चाहूं तो मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं। ऋग्वैदिक काल जो था वहां पर सबसे ज्यादा क्या होते थे, वहां पर पशुपालन होता था। क्या होता था? पशुपालन। कैसा जीवन जीते थे ये लोग? कबीलाई जीवन। कैसा जीते थे? कबीले होते थे। क्यों? क्योंकि सर पशुपालन होता है, ऋग्वैदिक काल की बात कर रहा हूं, पशुपालन होता है तो पशुपालन के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान जाना पड़ेगा। क्लियर है? फिर धीरे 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 क्या हुआ, समय बदलता गया, समय आगे बढ़ता गया, फिर आगे क्या, उत्तर वैदिक काल। क्या पढ़ेंगे हम? उत्तर वैदिक काल। इस समय में क्या हुआ, इस समय में सर कृषि होती थी। क्या होने लग गया, धीरे धीरे कृषि होने लगी। तो लोगों ने क्या करा, जो पशुपालन वगैरह था वो बंद हो गया। अब लोग एक जगह स्थायी जीवन जीने लग गए। स्थायी जीवन जीने लग गए तो बस्तियां बनने लग गई। क्या आप इन बातों को समझ पा रहे हैं? क्या बताना चाह रहा हूं दोनों में डिफ्रेंशिएट। अगर हम समय की बात करें तो ऋग्वैदिक काल हो गया हमारा क्या, 1500 बीसी। ठीक है, इस समय का जो काल पीरियड था वो सारा क्या था, ऋग्वैदिक। आप समझ पा रहे हो हड़प्पा कब का था आपका, 2500 बीसी। ठीक है, अब ये जो समय घटता जाएगा, घटते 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 जीरो आ जाएगा जहां ईसा मसीह का जन्म होगा। फिर ये बढ़ते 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 2021 आ जाएगा जहां आप मेरा लेक्चर देख रहे हो। क्लियर है? समय मैंने पहले ही बता दिया, नहीं समझ आया तो दोबारा से लेक्चर को देखो। आगे चलते हैं।
ऋग्वैदिक काल में बहुत खुशहाल जीवन चल रहा था। उत्तर वैदिक काल में कठिनाइयां आने लग गई। कैसे कठिनाइयां आने लग गई? गांव वगैरह बनने लग गए, गांव वगैरह बनने लगे, लड़ाइयां वगैरह होने लग गई लोगों में, समझ पा रहे हो? मतलब धीरे धीरे जीवन जो है वो कठिनाइयों भरा आने लग गया, तरह तरह के कर्मकांड आने लग गए। कैसे? जैसे कि अगर हम बात करें ऋग्वैदिक काल में महिलाओं की बहुत अच्छी स्थिति थी, ठीक है। अगर आप बात करें विधवा विवाह होता था उस समय में, ठीक है, महिलाओं को राजा वगैरह जो भी ये चुनाव होते थे उसका अधिकार था महिलाओं को। उत्तर वैदिक काल में ये सारी चीजें खत्म हो गई, ठीक है। धीरे धीरे मतलब मतलब जातिवाद आने लग गया, ठीक है, ये वर्ण में बनाने लग गए लोगों को। तो जो शूद्र थे, जो शूद्र कास्ट थी, उनका जो है वो बहुत ज्यादा गिरावट होने लग गया उनकी ग्रोथ में। फिर धीरे धीरे चीजें क्या हुई भाई, जहां पर कठिनाई वाले दिन आ गए। कहने का मतलब यहाँ कैसे दिन थे? आप बोलोगे सर अच्छे दिन थे। कैसे दिन थे? आप बोलोगे सर अच्छे दिन थे। उत्तर वैदिक काल में क्या हुआ सर, धीरे धीरे वो बुरे दिन आने लग गए। कैसे आने लग गए? बुरे दिन। एक बात बताइए, जब कठिनाइयां आने लगेंगी जीवन में तब आप क्या करोगे? तब आप अच्छे दिन की तलाश में जाओगे। जैसे अभी कुछ साल पहले जाओ, कांग्रेस से परेशान हो गए थे हम, फिर हमें अच्छे दिन की तलाश थी, तो एक मसीहा आया जिसने नारा दिया क्या, अच्छे दिन आने वाले हैं, और आप सभी ने मान भी लिया। क्लियर है? कहने का मतलब ये उलटफेर चलता रहता है। आगे चलते हैं। बुरे दिन आ गए थे, ठीक है। उत्तर वैदिक काल में महिलाओं की बहुत ज्यादा बुरी दशा हो गई थी। पूरा डिटेल में हम पढ़ रहे होंगे जब हम इसको कवर करेंगे। आगे क्या हुआ, जैसे ही वो बुरे दिन आए, फिर इनको ढकने के लिए, इन बुरे दिन से निकलने के लिए धर्म प्रचार शुरू हो गया। अलग अलग तरह के धर्म आए, बहुत सारे धर्म आए, जिसमें से दो धर्म बहुत फेमस हुए। कौन कौन से? जैन धर्म और बौद्ध धर्म। कौन कौन से धर्म सर? जैन धर्म और बौद्ध धर्म। इनको हम बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ रहे होंगे सर, जैन धर्म में क्या आता है, बौद्ध धर्म में क्या आता है, क्यों आई ये दो धर्म? ये दो धर्म आने के पीछे का रीजन यही था कि बहुत ज्यादा धार्मिक कर्मकांड आ गए थे। अब एक बात बताइए, आप शूद्र जाति से बिलोंग करते हैं और आपको मैं एक ऐसा धर्म दूं और मैं आपको बोलूं कि आप जो है वो शूद्र की गिनती में नहीं आओगे, आप अपनी मर्जी से काम करें, आप इस तरह से जीवन जिए, अगर मैं आपको एक ऐसा धर्म दूं तो आप आना चाहोगे? आप बिल्कुल आओगे। समझ पा रहे हो? जहां आपको कठिनाइयां हैं और आप वहां से सरलता के रास्ते पर जाना चाह रहे हो तो बिल्कुल जाना चाहोगे। इसीलिए ये धर्म आया आपके, जैन धर्म हो गया, बौद्ध धर्म हो गया, शैव धर्म हो गया, बहुत सारे धर्म आए थे, ठीक है, जिसमें हम मेजरली दो धर्म के बारे में जानेंगे, जैन धर्म और बौद्ध धर्म। बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, इतना डिटेल में पढ़ेंगे कि हम ये भी जानेंगे कि जो जैन धर्म बौद्ध धर्म थे दो हिस्सों में बट गया, श्वेतांबर और पीतांबर, ठीक है। क्या था भाई, जो सफेद कपड़े पहनते थे, एक आप देखते हो वो पूरे पूरे नंगे रहते हैं, उनकी सभाएं भी निकलती हैं। क्या रीजन था, क्या कारण था कि वो ऐसे बन गए और ये ऐसे ही रह गए? ये सारी बातें हम इसमें जान रहे होंगे कि इसमें जैन धर्म में। क्लियर है? जैन धर्म में आगे चलते हैं।
सर ये सब तो ठीक है, उस समय का जीवन कैसा था? अगर मैं उस समय के जीवन की बात करूं तो सबसे पहले होते थे जन। जन का मतलब बिल्कुल छोटे छोटे कबीले टाइप के, बहुत छोटे छोटे कबीले होते थे, ठीक है, इनको हम बोल देते थे जन। धीरे धीरे जब ग्रोथ होती गई, जब ये कबीले बने तो ये बड़े हो गए, फिर धीरे धीरे बन गए ये क्या, जनपद। जनपद का मतलब है ये थोड़े बड़े बड़े गांव वगैरह टाइप के, इन चीजों में इनका विकास होने लग गया। फिर जब ये चीजें बड़ी हो गई तब ये सारा एक में ही इंक्लूड होने लग गया। फिर किसका निर्माण हुआ, महाजनपद। आप समझ पा रहे हो, इतिहास को हम इतने ही मजेदार तरीके से पढ़ेंगे कि किस तरह से जन से जनपद बने, जनपद से महाजनपद बने। क्लियर है? और जब महाजनपद बन गए, सारे अलग अलग महाजनपद बन गए, कोई कौशाम्बी बन गया, ठीक है, कोई मगध बन गया, ये अलग अलग महाजनपद बन गए, फिर होगा क्या? आप पहले पहले तैयारी होती थी ग्रोथ की। जैसे कि अगर मैं बात करूं, कोई नई सरकार आती है वो सबसे पहले विकास पर ध्यान देती है, फिर जब विकास हो जाता है फिर क्या करती है, फिर वो हड़पने का काम शुरू कर देती है। रियलिटी है ये, यहाँ भी यही हो रहा था। पहले छोटे छोटे कबीले गांव वगैरह थे, उनमें विकास हुआ, धीरे धीरे क्या हो गए, जन किसमें बदल गए, जनपद में। फिर क्या हुआ, जनपद किसमें बदल गए, महाजनपद, बड़े बड़े महानगरों में बदल गए। लेकिन जब इसमें बदल गए, इसके आगे क्या, इसके आगे क्या हुआ, फिर लोगों ने क्या करा, दूसरे महाजनपदों को जीतना शुरू कर दिया। फॉर एग्जाम्पल ये एक महाजनपद था, अब ये तो पूरा ग्रोथ होकर बन गया, तो हुआ क्या, एक दूसरा महाजनपद था, चलो भाई इस पे लड़ाई करो, अटैक करो, इसको जीतेंगे। तो ऐसे करते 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 जितने भी ये महाजनपद थे इन सबको जीतना शुरू कर दिया। फिर आगे चलकर एक ऐसा समय आएगा जब अशोक आएगा और अशोक इन सबको इकट्ठा करके एक पूरा अखंड भारत का निर्माण कर देगा। क्लियर है? हम उन चीजों को समझ रहे होंगे। इन सभी महाजनपदों को, लगभग वो सभी महाजनपदों को जीत लेता है अशोक, ठीक है। और अशोक एक धर्म का भी प्रचार करता है, बौद्ध धर्म का, हम उसको भी समझ रहे होंगे। क्या ये बात क्लियर हुई सर? जन क्या था, जन से जनपद कैसे बना, महाजनपद कैसे बना, बहुत डिटेल में समझ रहे होंगे। आगे चलते हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे मौर्य काल को, संगम काल को और गुप्ता काल को। इस काल में होता क्या है, इन काल में हम अशोक के बारे में जानेंगे। किसके बारे में जानेंगे? अशोक के बारे में जानेंगे। अशोक में हम क्या पढ़ेंगे? अशोक में हम देखेंगे कि किस तरह से अशोक ने एक अखंड भारत का निर्माण किया। हम चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जान रहे होंगे, हम चाणक्य के बारे में जान रहे होंगे। क्लियर है? हम इन चीजों को समझ रहे होंगे। अशोक ने क्या करा, अशोक ने कौन सा धर्म अपनाया था? आप बोलोगे सर अशोक ने क्या अपनाया था? बौद्ध धर्म। कौन सा? अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया था। और बौद्ध धर्म एक इंटरनेशनल धर्म है। अगर आप देखेंगे कि जैन धर्म और बौद्ध धर्म में कौन सा धर्म ज्यादा फेमस है, तो आप देखेंगे बौद्ध धर्म। इसके पीछे का कारण क्या है? इसके पीछे का कारण है अशोक। अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार जो है वो बहुत ज्यादा यात्राएं पर भेजा, अपने लोगों को दूर दूर भेजा, जाओ इस धर्म का प्रचार करो। जितना ज्यादा प्रचार हुआ उतना ज्यादा फेमस हुआ। श्रीलंका भेजा गया, इंडिया के आसपास जितने भी देश है वहां भेजा गया, अपने बेटे बेटियों को इसने भेजा। तो बहुत बढ़िया इसकी कहानी है, मैं आपको वो सारा बता रहा हूँ। तो हम क्या पढ़ेंगे आगे, मौर्य काल, संगम काल और गुप्ता काल को पढ़ रहे होंगे। उसके बाद हमारा प्राचीन इतिहास कवर हो जाएगा। फिर हम एंट्री मारेंगे किसमें? मध्यकालीन इतिहास में। किसमें एंट्री करेंगे? मध्यकालीन इतिहास। मध्यकालीन इतिहास में हम क्या पढ़ेंगे? मध्यकालीन इतिहास में हम पढ़ेंगे मोहम्मद बिन कासिम। कब से? 712। क्या ये बीसी है? आप बोलोगे नहीं सर, ये एडी में आ गए। हम कहाँ आ गए? एडी में। यहां समझेंगे क्या, पहला जो पहला जो मुस्लिम अटैक जिसे हम कह सकते हैं भारत के ऊपर था, वो सफल, जो पूरी तरह से सक्सेसफुल था, वो कौन सा था? मोहम्मद बिन कासिम ने किया था। क्लियर है? कब किया था सर? 712 में। हम यहां से पढ़ेंगे मोहम्मद बिन कासिम को। मोहम्मद बिन कासिम के बाद हम पढ़ेंगे किसको? महमूद गजनवी को। ठीक है, ये भी आया था, इसने भी बहुत ज्यादा लूटपाट मचाई। उसके बाद हम पढ़ेंगे गौरी को। गौरी के साथ में ही हमारे एक और भारतीय से मुलाकात होगी जिसका नाम था पृथ्वीराज चौहान। क्या नाम था? पृथ्वीराज चौहान। इनके बारे में जानेंगे, इनकी चीजों के बारे में जानेंगे, कैसे लड़ते थे, क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट थी, क्या चीजें आती हैं, तराइन का पहला युद्ध कब हुआ था, दूसरा युद्ध कब हुआ था, कौन जीता था, ये सारे क्वेश्चन आपके पेपर में आते हैं। हम यहाँ पर गौरी को समझ रहे होंगे। ठीक है, उसके बाद आगे आ जाएं तो हम देखेंगे कि जो हमारा इतिहास था, जो हमारा मध्यकालीन इतिहास है, वो दो हिस्सों में बढ़ जाता है। कौन कौन से दो हिस्से सर? एक बढ़ जाता है सल्तनत काल। कौन सा? सल्तनत काल। क्या आपको बातें आ रही है समझ में? कंप्लीट चीजों को हम इसी तरह से डिजाइन करेंगे, कंप्लीट ओवरव्यू है सल्तनत काल। और दूसरा आ जाता है क्या? मुगल। दूसरा क्या आ जाता है आपका? मुगल काल। दो काल में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे सल्तनत काल। इसमें बहुत सारे वंश आए और चले गए। सबका आधार क्या था सर? एक ही आधार था, अच्छे दिन फिर बुरे दिन। अच्छे दिन में कैसा बंदा निकलेगा? पप्पू टाइप। बुरे समय में कैसा बंदा निकलेगा सर? टैलेंटेड बंदा निकलेगा। इन बातों को हम बहुत अच्छे से इनमें समझ रहे होंगे टॉपिक में। क्या सबसे पहले गुलाम वंश था। गुलाम वंश में कई सारे वंश आए, कुतुबी वंश, शमशी वंश, बलबन वंश, इन सबको पढ़ रहे होंगे। सेकंड पर आएगा आपका क्या? खिलजी वंश। खिलजी वंश में हम बहुत ही अच्छे तरीके से पद्मावत मूवी का उदाहरण लेते हुए इसको समझ रहे होंगे और इतने मजेदार तरीके से समझेंगे कि कुछ भी क्वेश्चन आ जाए आपके पेपर में आप जरूर आंसर करके आ रहे होगे। इस तरीके से मैं आपको ये चीजें करा रहा हूँ। क्लियर है? सल्तनत काल में जो तीसरी डायनेस्टी आई वो थी आपकी तुगलक वंश। टोटल पांच थे। कितनी? टोटल पांच वंश आएंगे। तुगलक वंश समझेंगे, उसके बाद आपका सैयद वंश, फिर आपका लोधी वंश। ये पांच डायनेस्टी समझेंगे। इन पांच डायनेस्टी के बाद फिर डायरेक्ट हम एंट्री मारेंगे किसमें? मुगल काल में। आपने मूवी देखी होगी जोधा अकबर। किस किस बच्चे ने देखी है फटाफट से कमेंट कर दो, किस किस ने जोधा जोधा अकबर मूवी देखी है? बहुत बढ़िया भाई। हम फिर एंट्री मारेंगे किसमें? मुगल काल में। पूरे इतिहास को समझने के लिए केवल हम दो ही बातों को दिमाग में रखेंगे। क्या सर? अच्छे दिन के बाद बुरे दिन आते हैं। ठीक है, हम देखेंगे मुगल काल में किस तरह से बाबर आएगा जो कि बहुत कठिनाइयों का सामना करके आएगा।
और कठिनाइयों में आएगा तो बंदा कैसा होगा? टैलेंटेड होगा। इन बातों का ध्यान रखना है। इसी से ही पूरा इतिहास चल रहा होगा हमारा। हम खिलजी में भी देख रहे होंगे कि किस तरह से जो हमारा अलाउद्दीन खिलजी है वो किस तरह से उन कठिन परिस्थितियों में बनकर इतना टैलेंटेड बंदा बन जाता है। कहने का मतलब रूल करता है ज्यादा से ज्यादा, था तो नेगेटिव कैरेक्टर, लेकिन कैसे रूल करता है हम उन चीजों को जान रहे होंगे। क्लियर है? मुगल काल को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, हुमायूं से लेकर बाबर से लेकर हुमायूं, अकबर, औरंगजेब वगैरह हम ये सारा कवर कर रहे होंगे। क्लियर है? पूरा मुगल काल पढ़ेंगे। मुगल काल के साथ साथ एक और वंश था, अगर मैं ये भारत का नक्शा लूं तो यहाँ पर पूरे में हमारा मुगल ने शासन कर लिया था, लेकिन यहाँ पर धीरे धीरे एक चीज का उदय हो रहा था जो था क्या? पेशवाई। पेशवाई बोले तो मराठा साम्राज्य में जो भी रूल करता था उसको हम पेशवा बोलते थे। आपने मूवी देखी होगी कौन सी? बाजीराव मस्तानी। इस मूवी में आप देखोगे पेशवा थे कौन? सदाशिवराव भाऊ। ये कौन थे? पेशवा थे। हम वहां से जान रहे होंगे, इस मूवीज को देखकर हम इस चीज को समझ रहे होंगे क्या मराठा साम्राज्य के बारे में। क्या समझ रहे होंगे हम मराठा साम्राज्य के बारे में कि किस तरह से भारत में जब यहाँ मुगलों का राज था, ठीक है, उस समय एक मराठा साम्राज्य, नीचे महाराष्ट्र वगैरह का ये सारा साइड है, यहाँ से एक मराठा साम्राज्य का उदय हो गया था। ठीक है, शिवाजी के बारे में जान रहे होंगे, उनके पूरी फैमिली के बारे में क्या क्या क्वेश्चंस आपके पेपर में आते हैं वो सारा समझ रहे होंगे। क्या प्रथा थी, कैसा सिस्टम चलता था, ठीक है, वहां अष्ट प्रधान होते थे, ठीक है, पेशवाई होती थी वहां पर, ठीक है, तो जो घुड़सवार होते थे, किस तरह की चीजें चलती थी, वो सारी चीजें हम समझ रहे होंगे जो जो आपके पेपर में आती हैं। किसमें? जब हम पढ़ेंगे क्या मराठा साम्राज्य, जब हम साउथ इंडिया को पढ़ रहे होंगे तब। फिर अच्छा एक बात बताइए सर, हम इतना सब कुछ पढ़ चुके, हमने देखा, हमने क्या बोलते हैं दिल्ली सल्तनत देखा, दिल्ली सल्तनत के बाद मुगल बाबर आकर अटैक कर देता है, बाबर का राज देखा, बाबर का वंशज सारे चल रहे हैं ऊपर मुगल, ठीक है, नीचे चल रहे हैं मराठा। तो ये कौन सा समय आ गया? ये कहीं ना कहीं कौन सा समय आ गया? पंद्रह सौ के आसपास का, कहने का मतलब चौदह सौ अट्ठानवे के आसपास का यही समय आ गया। सर जब ये समय आ गया तो नीचे क्या आ गया? इसमें नाव का भी तो आविष्कार हो गया, चौदहवीं शताब्दी में नाव का आविष्कार हो गया था। और सर जब नाव का आविष्कार हो गया तब नीचे से कौन एंट्री मारेगा? वास्को डी गामा। कौन एंट्री मारेगा? वास्को डी गामा एंट्री मारेगा। कहां से? यूरोप, पुर्तगाल से होता हुआ आएगा। क्लियर है? फिर हम एक नए युग की शुरुआत कर देंगे और उस युग को हम बोलेंगे क्या? आधुनिक इतिहास। क्या बोलेंगे भाई उस युग को? आधुनिक इतिहास। आधुनिक इतिहास को हम किस तरह से पढ़ रहे होंगे? आधुनिक इतिहास में हम देखेंगे यूरोपीय कंपनियों का आगमन। कैसे? सबसे पहले पुर्तगाली कंपनी आती है भारत में, कहाँ आएगी? साउथ में। हम इन चीजों को बहुत बड़े ध्यान से पढ़ रहे होंगे, आपको ये सारे नोट्स बना लेने, इस तरीके से हमारा Syllabus चल रहा होगा पूरा इतिहास का। ठीक है, साउथ में आता है कौन? वास्को डी गामा। कहाँ का होता है वो? पुर्तगाली का होता है। ये लोग आते क्यों हैं? अब हम बोलेंगे एक बहुत ही बड़ा मिथ है, मैं आपका तोड़ता हूं। अगर मैं आपसे पूछूं कि अंग्रेज आए वो किस लिए आए थे, आप सारे बोलोगे सर राज करने के लिए आए थे। नहीं, वो आए थे बेसिकली बिजनेस करने के लिए। कमेंट करके बताओ कि जो अंग्रेज है वो क्या करने आए थे भारत में। ऑप्शन ए वो राज करने आए थे, ऑप्शन बी वो व्यापार करने आए थे।
अंग्रेज जो है वो 1600 लगभग में आ गए थे, ठीक है, ये ब्रिटिशर्स वगैरह, ठीक है, और पुर्तगालीज वगैरह तो चौदह सौ अट्ठानवे में ही आ गए थे, पंद्रह सौ के आसपास। क्लियर है? तो एक बात बताओ, भारत को जब गुलाम करा गया, जब ये बैटल ऑफ प्लासी, बक्सर वगैरह ये सारा हो गया, इसके बाद ही भारत गुलाम हुआ था अंग्रेजों के व्यू से, तो इनको क्यों ये सौ दो सौ साल लग गए? अगर आप सभी कह रहे हो कि सर ये गुलाम करने आए थे, राज करने आए थे, तो इन्हें दो सौ साल क्यों लग गए? पहला सवाल। कहने का मतलब ये है, अगर आप किसी जगह पर शासन करना चाहते हो तो आपको कितना समय लगेगा? आप जाएंगे उस जगह पर, पहले अगर अंदाजा लेंगे तो आप देखोगे एक दो साल, चलो ठीक है, मतलब एक ओवरव्यू ले लो। क्या आप दस साल, बीस साल, तीस साल, सौ साल, दो सौ साल तक इंतजार करोगे कि नहीं आप सही मौका आप शासन करें? गलत। अंग्रेज आए किस लिए थे? अंग्रेज आए थे व्यापार करने के लिए। किस लिए आए थे? व्यापार करने के लिए। परिस्थितियां ऐसी बन गई कि उन्हें राज करना पड़ा, जो कि सरासर गलत था। जो इन्होंने शासन किया वो सरासर गलत था, कोई उनका राइट नहीं था, वो सरासर गलत था, लेकिन ये करने आए थे क्या? व्यापार। ठीक है, अब एक बात बताइए, जो अंग्रेज शुरुआत में आए थे और दो सौ साल लगभग उसके बाद ही इन्होंने शासन करा, डेढ़ सौ दो सौ साल, तो इस समय में जो बंदा आया होगा उसने क्या ये सोचा था मैं राज करूंगा? वो तो निकल लिया होगा कब का। बात समझ पा रहे हो ना? तो ये बिजनेस करने आए थे। हम इन चीजों को बड़े ही बहुत ही ध्यान से समझ रहे होंगे। कब? जब हम पढ़ेंगे क्या मॉडर्न इतिहास, पुर्तगाली कंपनियां कैसे आई और किस तरह से भारत में ही आई। नक्शा थोड़ना था उस समय, कोई जीपीएस था क्या कि वो जीपीएस देख के आ रहे होंगे? नहीं। तो किस तरह से वो केवल पुर्तगाली कंपनी आई, डच कंपनी आई, ब्रिटिश आई, डेनिश आई, फ्रांस आई, हम इन सभी कंपनियों को देख रहे होंगे। इन कंपनियों को देखेंगे, धीरे धीरे भारत गुलाम हो जाएगा। भारत गुलाम हो जाएगा तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होगा, हम उसको देखेंगे, मंगल पांडे वगैरह इन सबको पढ़ रहे होंगे। इन सबको पढ़ने के बाद फिर हम देखेंगे गवर्नर, क्योंकि इंडिया गुलाम हो जाएगा, गुलाम हो जाएगा तो ब्रिटिशर्स का राज हो जाएगा, राज होगा तो वो बना देंगे क्या? गवर्नर। ठीक है, हम देखेंगे जो पहला गवर्नर बनेगा क्लाइव, ठीक है, हम उसको देखेंगे। फिर हम जो इतिहास पढ़ने का दृष्टिकोण है वो कैसा कर देंगे इनके नजरिए से। फिर हम अपना इतिहास पढ़ेंगे गवर्नर के व्यू से कि कौन सा गवर्नर आया, आपके पेपर में पूछा जाता है उस गवर्नर ने कौन सी पॉलिसी लगाई, पहला गवर्नर कौन था भारत का, या बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था, भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था, भारत का पहला वाइसराय कौन था, ये क्वेश्चंस आते हैं। हम इसी तरीके से देखेंगे भारत गुलाम हो चुका है, क्या ये अच्छे दिन है? अच्छे दिन थे, लेकिन अब सर कैसे आगे बुरे दिन शुरू हो गए। कॉन्सेप्ट समझ रहे हो? अब धीरे धीरे कैसे बुरे दिन आने शुरू हो गए। किसने राज किया? गवर्नरों ने। फिर विद्रोह वगैरह हुआ, फिर गवर्नर जनरल। फिर एक समय ऐसा आया जब हमने क्या विद्रोह शुरू कर दिया। जब हमने विद्रोह शुरू कर दिया अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई, फिर क्या हुआ भाई, गवर्नर जनरल का पद खत्म कर दिया, फिर से अंग्रेजों ने ही संभाल लिया, वो पूरा असफल विद्रोह था, उसको भी समझेंगे क्या कारण थे क्यों वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति असफल रही। उसके बाद फिर हम पढ़ेंगे क्या वायसराय को, किसे पढ़ेंगे? वायसराय। फिर हम देखेंगे जितने भी वायसराय आए उनके नजरिए से इतिहास को, कि ये वायसराय आए, इन्होंने भारत में क्या किया, रेल वगैरह कैसे बिछी, ठीक है, टेलीफोन वगैरह, ये सारी चीजें सारा कवर कर रहे होंगे ए टू जेड, किसकी नजर से? वायसराय। अब मुझे एक बात बताओ, इस समय जब ये अंग्रेजों ने गुलाम कर रखा था भारत को, तब अच्छे दिन थे या बुरे दिन थे?
आप इतना बताओ, अच्छे दिन थे सर या बुरे दिन थे? आप बोलोगे सर बुरे दिन चल रहे थे, गुलाम कर रखा था, सारी बातें थी। तो ऐसे में ही किसकी एंट्री होगी? ऐसे में ही एंट्री होगी the great Salman Khan, Mahatma Gandhi की। किसकी एंट्री होगी इस समय में? महात्मा गांधी की। ठीक है, 1919 से लेकर 1948 तक का ये जो टाइम है इसको हम क्या बोलते हैं? गांधी इरा कहते हैं। क्या है इस समय हम समझेंगे गांधी इरा। फिर हम जो अपना इतिहास देखने का नजरिया पूरी तरह से चेंज कर देंगे। हम इतिहास को देखेंगे किस नजर से? गांधी जी के नजर से। ठीक है, किस तरह से गांधी जी आएंगे, तरह तरह के आंदोलन करेंगे जिसमें बीच बीच में भगत सिंह जैसे क्रांतिकारी निकलेंगे। जानेंगे कि कैसे जिस उम्र में आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उस उम्र में भगत सिंह शहीद होकर देश को एक ऐसा मैसेज देकर चले गए कि बस आप उस चीजों को पढ़ेंगे तो आपके गूज़बम्प्स खड़े हो जाएंगे। आप देखेंगे वो सारी चीजें। हम गांधी जी के पॉइंट ऑफ व्यू से इन चीजों को देखना शुरू करेंगे। नए नए आंदोलन होंगे, धीरे करते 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 सन उन्नीस सौ अट्ठानवे पर ले आएंगे, जब बुरे दिन पाप का घड़ा जो है वो भर जाएगा और अच्छे दिन आने शुरू हो जाएंगे। कहने का मतलब उन्नीस सौ अट्ठानवे भारत आजाद हो जाएगा, नेहरू जी की सरकार बना देंगे। फिर धीरे धीरे करते करते ये अच्छे दिन चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, फिर बुरे दिन आने शुरू हो जाएंगे। इतिहास ही खुद को दोहराता है। फिर बुरे दिन आएंगे, फिर दो हज़ार चौदह आ जाएगा और दो हज़ार चौदह में फिर से एक पर्सन आएंगे जो कि होंगे हमारे कौन से? मोदी जी। मोदी जी आकर एक नारा देंगे, अच्छे दिन आने वाले हैं, और उन अच्छे दिन की आस में हम उनको वोट दे देंगे, बीजेपी की सरकार बना देंगे दो हज़ार चौदह में। फिर करते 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 आप आज की डेट में आ जाओगे सन दो हज़ार इक्कीस में, जहां आप देखोगे किसान आंदोलन कर रहे हैं, स्टूडेंट अपने रोजगार के लिए परेशान है, ये सारी चीजें चल रही होंगी। आप दो हज़ार इक्कीस में मेरा लेक्चर देख रहे होगे। इस तरह से हम पूरे इतिहास को कवर करेंगे। तो आपको ये लेक्चर पसंद आया तो सब्सक्राइब करिए। ये ले लीजिए कि तीस तीस मिनट के मैं पूरे सेशन लेकर आऊंगा आपके लिए इतिहास के लिए। बहुत ही मजेदार तरीके से इतिहास पढ़ेंगे, मजा आ जाएगा और सारा एग्जाम ओरिएंटेड आपको पढ़ाऊंगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया उसे लाइक जरूर करना, सभी दोस्तों में शेयर करो, सब्सक्राइब कर दो चैनल को। मिलते हैं फिर history की आपकी सीरीज में, तब तक के लिए बने रहिए, मेहनत करते रहिए। इतिहास आपको बहुत ही मजेदार तरीके से याद कराऊंगा, बस आपको मेरी दो बातें ध्यान रखनी है। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, और ऊपर आपको history की प्लेलिस्ट दिख रही होगी, इसे ज्वाइन जरूर कर लेना। Thank you.